हेलो फ्रेंड्स, हमारी चैनल Hindi Saral Shixan में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम paryayvachi shabd Part 1 देखेंगे, जिसमें अनेक पर्यायवाची शब्दों की चर्चा इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बाजू पे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे हमारे नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। paryayvachi shabd रोज यानी प्रतिदिन, बेटी यानी पुत्री, बेटा यानी पुत्र, स्कूल यानी विद्यालय, इजाज़त अनुमति, धन्यवाद यानी शुक्रिया, चित्र यानी तस्वीर, ग्राहक यानी खरीदार, कीमत यानी दाम अथवा मूल्य, साल यानी वर्ष, ठंड यानी सर्दी, मगर यानी लेकिन, मित्र यानी दोस्त, भोजन करना यानी खाना खाना, इंतजाम यानी प्रबंध, बारिश यानी वर्षा, आकाश यानी आसमान, ज़रूरत यानी आवश्यकता, असमर्थ यानी लाचार, दृश्य यानी नज़ारा, उत्साह यानी जोश, ध्वज यानी झंडा, तय करना यानी निश्चित करना, रविवार यानी इतवार, सुबह यानी सवेरे, विद्यार्थी यानी छात्र, क्षमा करना यानी माफ़ करना, खुशी से यानी प्रसन्नता से, यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय, स्वास्थ्य यानी तंदुरुस्ती, यानी अर्थात, शादी यानी विवाह, डांस यानी नाच नृत्य, लौटना यानी वापस आना, सड़क यानी मार्ग, दर्शनीय यानी देखने लायक, रुकना यानी ठहराना, सप्ताह यानी हफ्ता, दिक्कत यानी कठिनाई, सुंदर यानी खूबसूरत, बारिश यानी बरसात, तट यानी किनारा, आनंद यानी खुशी, समुद्र यानी सागर, अक्सर यानी प्रायः, प्रदर्शनी यानी नुमाइश, अंदर यानी भीतर, वजह यानी कारण, कोशिश यानी प्रयत्न, बादशाह अर्थात राजा, मौजूद यानी उपस्थित, सवाल यानी प्रश्न, जवाब यानी उत्तर, गुल यानी फूल, हैरान यानी आश्चर्य, आवाज़ यानी स्वर, जबान यानी जीभ जिह्वा, मेहमान यानी अतिथि, रिश्तेदार यानी संबंधी, आदमी यानी पुरुष, आखिर यानी अंतिम, आतिथ्य यानी मेहमान नवाजी, निमंत्रण यानी बुलावा, बाकी यानी शेष, भाग्य यानी किस्मत, समृद्धि यानी खुशहाली, आचरण यानी व्यवहार, दफ्तर यानी कार्यालय, खुद यानी स्वयं, प्रयास यानी प्रयत्न, तारीफ यानी प्रशंसा, खबर यानी समाचार, रोजाना यानी प्रतिदिन, दवाखाना यानी चिकित्सालय, फासला यानी दूरी, परिवेश यानी वातावरण माहौल, रोमांचक यानी आह्लादकारी, पर्यटक यानी यात्री, नौकायन यात्री नौका विहार, समीप यानी नज़दीक, उबना यानी मन न लगाना, गिरी यानी पहाड़, अमूल्य यानी अनमोल, शोभा यात्रा यानी जुलूस, विख्यात यानी प्रसिद्ध, प्रसिद्ध यानी मशहूर, प्रयास यानी कोशिश, आभूषण यानी गहने, जिद यानी हठ, घोषणा यानी ऐलान, प्रजा यानी जनता, सजा दंड, मदद यानी सहायता, ऋण यानी कर्ज, चिंता यानी फिक्र, भवन यानी इमारत, प्रतिशत प्रतिशत यानी फीसदी, सुझाव यानी सलाह, आसपास यानी इर्द गिर्द, यात्रा यानी सफ़र, बातचीत यानी वार्तालाप, श्रेणी यानी दर्जा, लोकतंत्र यानी जनतंत्र प्रजातंत्र, भागीदारी यानी सहभागिता, चुनाव यानी निर्वाचन, प्रत्याशी यानी उम्मीदवार, वोट यानी मत, अपराध यानी जुर्म, कार्यालय यानी दफ्तर, सरकारी यानी शासकीय, आयु यानी उम्र, अनुभव यानी तजुर्बा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है और अनेक ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारी चैनल Hindi Saral Shixan को सब्सक्राइब करना न भूलें।